गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम स्टैंडर्ड फिफ्थ का chapter number six Be My Multiple I will be your factor chapter के बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। इसके आगे वाला चैप्टर नंबर फाइव वो हम बाद में स्टडी करेंगे, पहले हम चैप्टर नंबर सिक्स को स्टडी करेंगे, ठीक है। तो let's start the mouse and the cat. यहाँ पे हमें यहाँ पे एक माउस, ये कैट दी है और यहाँ पे एक माउस है, ठीक है। उसके रिलेटेड हमें कुछ क्वेश्चन है यहाँ पे हमको दिए, ये स्टोरी जो दी है वो पहले हमें पढ़नी है, उसके अकॉर्डिंग हमें ये क्वेश्चन रीड करने हैं, ठीक है। हमारे टेक्स्ट बुक में जो भी एक्सरसाइज होगी, एक्सरसाइज तो कोई नहीं है, पर ऐसे बीच बीच में क्वेश्चन हो गए, ये ऐसे ही हमें ये पूरा चैप्टर पढ़ना है। और अब से हर एक वीडियो में हम ऐसे ही पढ़ेंगे, जो पहले जो हमारे टेक्स्ट बुक में दिया है वैसे ऐसे स्टोरीज टाइप के सम हो गए, ठीक है। पहले स्टोरी दी होगी, उसके रिलेटेड हमें क्वेश्चन दिए होंगे, वो हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। उसके बाद में हम इसके जो, जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन है वो हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो पहले तो स्टोरी क्या है, the mouse and the cat. The hungry cat is, the hungry cat is trying to catch a catch Kunjan the mouse. एक हंग्री कैट थी, उसे एक माउस है, उसका नाम है कुंजन, उसको क्या करना था, कैच करना था। Kunjan is now on the fourteen step and it can jump two step at a time. देखो कुंजन यहाँ से हम गिने ना one two three four five six, तो यहाँ पे जो कुंजन कौन से स्टेप पे था, फोर्टीन स्टेप पे है, फोर्टीन, ठीक है। और वो कितने एट अ टाइम वो टू स्टेप जंप कर सकता है, यानी कि ये फोर्टीन में से सिक्सटीन पे जा सकता है, एटीन पे जा सकता है, ट्वेंटी पे, यानी कि टू टू प्लस करे वै, वैसे वो जंप लगा सकता है एट अ टाइम, ठीक है। The cat is on the third step और cat one two and third step पे है, ठीक है। She can jump three step at a time. देखो यहाँ पे जो माउस है वो two step at a time jump कर सकता है और जो कैट है वो three step at a time jump कर सकती है। दैट मीन्स वो अगर थर्ड स्टेप पे होगी तो नेक्स्ट वो सिक्स पे आएगी, ठीक है, उसके बाद में नाइन पे आएगी, उसके बाद में ट्वेल्व पे आएगी, ठीक है, यानी कि उसमें थ्री थ्री, थ्री थ्री वो जंप लगाएगी, ठीक है। If the mouse reaches twenty eight it can hide in the hole. यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये होल दिया है, अगर वो ट्वेंटी एट स्टेप पे पहुँच जाता है तो यहाँ पे जो ये अंदर का होल है, ठीक है, उसमें वो चला जाएगा। वैसा क्वेश्चन है, if the mouse reaches twenty eight it can hide in the hole, find out whether the mouse can get away safely. हमें यहाँ पे फाइंड करना है कि ये माउस अपने जो होल दिया है, ठीक है, उसमें इजीली जा पाएगा या नहीं जा पाएगा। देखो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि माउस जो, जो माउस है हमारा वो टू टू स्टेप जंप करता है और ये, ये जो कैट है वो थ्री थ्री स्टेप जंप करती है। ये अभी थ्री पे से सिक्स पे आएगी तो ये फोर्टीन पे था तो वो सिक्सटीन पे जाएगा, वैसे ये सिक्स पे से नाइन पे आएगी तो ये सिक्सटीन पे था तो एटीन पे जाएगा, फिर से ये ट्वेल्व पे आएगी तो ये ट्वेंटी पे जाएगा, ठीक है। वैसे ही जंप अगर वैसे ये ऐसे जंप लगाएगी और ये माउस ऐसे जंप लगाएगा, तो क्या ये बिल्ली है वो माउस को कैच कर पाएगी, वो वो हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो पहले तो यहाँ पे ए स्टोरी के बेस हमें ये ए बी सी डी कुछ क्वेश्चन दिए वो हम सॉल्व करते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन है the steps on which the mouse jump, कौन कौन से स्टेप पे माउस जंप कर सकता है, ठीक है, वो हमारा पहला क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन है the step on which the cat jumps, यानी कि ये कैट है कौन कौन से कौन कौन से स्टेप पे वो जंप कर सकती है। थर्ड क्वेश्चन है C the step on which both cat and the mouse jump, ठीक है, वो कौन से स्टेप हो गए जिसमें कैट एंड माउस दोनों जंप करेगी, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन है can the mouse get away, क्या वो वो होल में जा पाएगा, बच जाएगा, यानी कि बिल्ली उसको खा जाएगी, ठीक है, वैसा क्वेश्चन है, ठीक है। ये चारों चारों जो चारों के चारों क्वेश्चन अभी हम सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा the first on which the the first the the step on which the mouse jump, mouse कौन कौन से स्टेप पे जंप करेगी, तो हमको पता है the mouse jump on the following step, कौन कौन से स्टेप पे वो जंप लगाएगी। देखो फोर्टीन पे तो था, था माउस, उसके बाद में किस पे आया था सिक्सटीन, फोर्टीन, फोर्टीन के बाद sixteen, eighteen, twenty, twenty two, twenty four, twenty six and twenty eight पे वो जंप करेगा, क्योंकि ट्वेंटी एट पे तो उसका होल आ जाता है, ठीक है, तो उसमें वो चला जाएगा। वैसे सेकंड क्वेश्चन था हमारा कैट के बारे में, कैट कौन कौन से स्टेप पे जंप करेगी, तो वो थर्ड स्टेप पे थी, देखो थर्ड टू सिक्स जाएगी, six to nine, twelve, fifteen, twenty one, twenty four, twenty seven and thirty पे वो जा सकती है, ठीक है, वो थर्टी पे जा सकती है। उसके बाद में थर्ड क्वेश्चन है हमारा the step on which both cat and mouse jump, ऐसा कौन सा स्टेप है इसमें से जिसमें माउस एंड कैट दोनों जंप करेगी, यानी कि दोनों का कॉमन स्टेप भी होगा। अभी देखो यहाँ पे हमको पता चल जाता है कि देखो ये यहाँ पे कॉमन कौन सा है, यहाँ पे एटीन और दूसरा है ट्वेंटी फोर, जो इसमें भी एटीन है और इसमें भी ट्वेंटी फोर है, यानी कि इन दोनों स्टेप पे स्टेप पे कैट भी आएगा और माउस भी एक साथ आ सकती है, ठीक है, ये एटीन एंड ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पे both cat and mouse jump on the following step, कौन कौन से स्टेप आएंगे, एटीन एंड ट्वेंटी फोर पे वो दोनों आ सकती है, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है ना ये थर्ड पे आया, बाद में सिक्स पे, फिर नाइन पे, फिर ट्वेल्व पे, फिर फिफ्टीन पे, फिर एटीन पे, ठीक है, वो एटीन पे आया, पर उसी टाइम पे ये शायद जो माउस है वो दूसरे स्टेप पे भी ऊपर, ऐसा पॉसिबल है भी, है भी करी कि हो, हो भी सकता है कि दोनों एक साथ एक स्टेप पे हो, ठीक है। पर अभी तो लास्ट क्वेश्चन क्या है कि can the mouse get away, क्या माउस बच जाएगा, वो वो क्वेश्चन है। तो yes mouse yes the mouse safely gets away. क्यों? देखो हमको पता है ये अभी थ्री पे, उसके बाद में वो सिक्स पे आएगी, तो ये फोर्टीन पे था तो वो सिक्सटीन पे आएगा, फिर सिक्स पे से नाइन पे आएगी, ठीक है, तो ये सिक्सटीन के उसके बाद में एटीन पे आएगा, इसके बाद में ये ट्वेल्व पे आएगी तो ये ट्वेंटी पे आएगा, ठीक है, अभी ये फिफ्टीन पे आएगी तो ये ट्वेंटी टू पे आएगा, उसके बाद में एटीन पे आएगी, ठीक है, एटीन पे आएगी तो ये माउस ट्वेंटी फोर पे आएगा, ठीक है, वैसे ये ट्वेंटी वन पे आएगी तो ये ट्वेंटी सिक्स पे आएगा, ठीक है, उसके बाद में ये किस पे आएगी, ट्वेंटी फोर पे आएगी और ये इसके अंदर चला, यानी कि माउ ये बिल्ली को, ये बिल्ली माउस को कैच नहीं कर पाएगी, ठीक है, वैसे ही क्वेश्चन था। उसके बाद में ये एक और क्वेश्चन है, if cat start from the fifth step, अभी देखो ये थर्ड पे थी, अभी वो अगर वो फिफ्थ से स्टार्ट करती है, यहाँ से स्टार्ट करती है, वैसा क्वेश्चन है, and jump five step at a time, और वो तीन की जगह पे फाइव फाइव जंप लगाती है, यानी कि फाइव पे थी one two three four five, उसके बाद डायरेक्ट टेन पे आएगी, उसके बाद फिफ्टीन पे आएगी, उसके बाद ट्वेंटी पे आएगी, वैसी बात है यहाँ पे। Five step at a time and the mouse start from the eight eighth step and jump four step at a time, और माउथ सपोज कि एट स्टेप पे था और वो at a time four four के जंप लगाता है, ठीक है, can the mouse get away, उसके बाद में क्या माउस गेट बच जाएगा, वैसा ही क्वेश्चन है। तो देखो इसका आंसर है cat jump the following step five ten fifty twenty and twenty five, mouse jump the following step eight पे था, ठीक है, उसके बाद में फोर फोर यानी कि ये फाइव फाइव के जंप लगाते five ten fifteen twenty and twenty five, और ये फोर के जंप लगाती माउस, ठीक है, एट ट्वेल्व सिक्सटीन ट्वेंटी, अभी देखो ट्वेंटी ट्वेंटी पे दोनों मिल जाते हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे देखो अगर ये एट पे था तो ये ट्वेल्व पे चला जाएगा, तो ये फाइव पर से टेन पे आ जाएगा, ठीक है, फिर ये ट्वेल्व पर से सिक्सटीन पे चला जाएगा तो ये टेन में से फिफ्टीन पर आ जाएगा, ठीक है, उसके बाद में सिक्सटीन में से ट्वेंटी पर चला जाता है तो ये भी फिफ्टी पे से ट्वेंटी पे, यानी कि इस जगह पे दोनों मिल जाएगी एक स्टेप, यानी कि इस बार माउस नहीं जा पाएगा, ठीक है, बिल्ली उसे कैच कर लेगी। Both both of them reach the step twenty after four jump, four jump लगाने के बाद वो मिल जाएंगे, ठीक है, hence the mouse will not get away, इसलिए माउस बचकर नहीं जा पाएगा, ठीक है। वैसे अभी नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ ऐसे ही और सम सॉल्व करेंगे, ठीक है। वैसे दूसरा क्वेश्चन है हमारा ये है, who is Monto waiting for, यानी कि ये मोंटो नाम की एक बिल्ली है वो किसका वेट कर रही है, वैसा ही एक ऐसा ही क्वेश्चन है, पर हमें उसे ऐसे ही सॉल्व करना है, ठीक है, वो अभी हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Have a good day.